Hello friends, this is Vijay Raj Pushp and welcome to Learner Eyes by VRP. आपने नवरात्रा का खूब मजा उठाया और आज आखिर विजयादशमी का भी अंत हो गया, यानी सत्य पर, यानी सत्य असत्य से जीत गया और असत्य की हार हो गई। भगवान श्री राम ने रावण का वध करके इस दुनिया में बसे हुए पाप का नष्ट कर दिया। तो आज से हम लोग प्रण ले कि जो भी हमारे सामने रावण के रूप में पधारा है उन सब का नाश कर दे। और अब हम लोग, अब तो आपके पास कोई बहाना भी नहीं कि सर नवरात्रा है तो मम्मी पूजा कर रही है तो हम सहे हुए हैं, उपवास पर है, तो आज से आप लोग पढ़ाई में लग जाइए बिल्कुल। लेकिन फिर आने वाला है आपका दीपावली और छठ, लेकिन उससे पहले ही आप इतना पढ़ ले कि उस पर्व को बड़ी आनंद से मना सकें। तो आइए, आज माँ शेरावाली का विसर्जन होने के बाद हम लोग एक बार फिर से वहीं पे आ गए हैं। दुनिया में आना जाना तो लगा ही रहता है, ये तो रीत है। हम लोग भी आए हैं, हम लोग भी इस दुनिया से चले जाएंगे। माँ दुर्गा भी आई और माँ दुर्गा का भी अंत हो गया। नहीं, वो कभी जाते नहीं है, वो तो इस दुनिया में ही है, क्योंकि कभी भी भगवान मरते नहीं है। तो स्टार्ट करते हैं और आप स्टार्ट करें Bharat is my home का ऑब्जेक्टिव्स। तो सभी लोगों से आग्रह है कि शांतिपूर्वक बैठकर और अपने स्क्रीन पर नजर रखते हुए या अपने किताबों को खोलकर एक एक क्वेश्चन को देखना प्रारंभ कीजिए। तो रेडी है आप लोग? अगर रेडी हैं तो शुरुआत करें Bharat is my home. तो बोलिए माता शेरावाली की जय। और इसी के साथ क्लास का स्टार्ट हो रहा है। Bharat is my home जिसे लिखा है किसने सभी को पता है, डॉक्टर जाकिर हुसैन। शुरुआत करते हैं। पहला question, doctor Radhakrishnan never lost his faith in the, question देखिएगा, doctor Radhakrishnan never lost, Radhakrishnan ने कभी नहीं, लॉस्ट माने खोया, लॉस्ट माने खोया। पेज नंबर 52 चल रहा है, पांच पर दो बावन, क्वेश्चन नंबर पहला चल रहा है। Doctor Radhakrishnan never lost his faith in the, doctor Radhakrishnan ने कभी नहीं, लॉस्ट माने खोया, फेथ माने विश्वास, इन the किसमें, तो इसेंशियल ह्यूमैनिटी ऑफ मैन, मनुष्य की जो आवश्यक ह्यूमैनिटी है, मानवता है, उस पर नहीं। फिर से देखिएगा, doctor Radhakrishnan never lost, Radhakrishnan ने कभी नहीं खोया अपने विश्वास को, इन the कहा, तो essential humanity of man. Question number दो देखिए, Doctor Zakir Hussain was born in, doctor Zakir Hussain का जन्म हुआ था तो कहाँ हुआ था? हैदराबाद में हुआ था। दूसरा क्वेश्चन। तीसरा क्वेश्चन देखिए, doctor Zakir Hussain had also served as the governor of, doctor Zakir Hussain भी सर्व्ड सेवा दिए थे एज के रूप में गवर्नर ऑफ, गवर्नर के रूप में कहाँ के? तो बिहार के। चौथा क्वेश्चन है, the past is अतीत है, डेड एंड स्टैटिक है, क्या मृत और स्थिर है, अलाइव एंड डायनेमिक है, क्या जीवित और गतिशील है, यूजलेस है, बेकार है, हार्मफुल है, हानिकारक है। तो आप सभी को पता है कि the past is alive and dynamic, अतीत कभी मरता नहीं है, वो हमेशा गतिशील रहता है। पांचवा है, the Indian culture is the best example of, भारतीय संस्कृति सबसे अच्छा उदाहरण है ऑफ का, माने किसका? तो वो है यूनिटी इन डाइवर्सिटी, विविधता में एकता, विविधता में एकता। सिक्स नंबर है, the word erudition stand for, erudition का मतलब क्या होता है? ध्यान रखिएगा, तो इरुडिशन का अगर मतलब आपसे पूछा जाए तो आप बताएंगे कि इरुडिशन का स्टैंड्स फॉर ग्रेट नॉलेज। कौन से नॉलेज? ग्रेट नॉलेज का मतलब होता है बहुत बड़ा ज्ञान, नहीं, महान नॉलेज को हम लोग कहते हैं ग्रेट नॉलेज, नहीं। अगला question, when did, seven number question है कि when did doctor Hussain deliver this speech, when माने कब, डॉक्टर हुसैन डिलीवर दिए थे दिस इस भाषण को, तो कब दिए थे? When he took oath as the president, जब वे टूक ओथ शपथ लिए थे एज the president, किस रूप में? राष्ट्रपति के रूप में। जब राष्ट्रपति के रूप में उन्होंने शपथ लिए थे उसी समय उन्होंने ये भाषण दिए थे। कौन सा भाषण? Bharat is my home. अगला क्वेश्चन है eight number, doctor Zakir Hussain was born in, doctor Zakir Hussain का जन्म हुआ था अठारह सौ संतानवे, एटीन नाइनटीन सेवन। नाइन नंबर है, doctor Zakir Hussain died in, doctor Zakir Hussain की मृत्यु हुई थी 1969, उन्नीस सौ उनहत्तर। महात्मा गांधी का जन्म हुआ था अठारह सौ उनहत्तर में और डॉक्टर जाकिर हुसैन का ज-, कब मृत्यु हुआ था? उन्नीस सौ उनहत्तर। अठारह सौ उनहत्तर में उनका जन्म था, एक सौ साल बाद यानी उन्नीस सौ उनहत्तर में इनकी क्या हो गई थी? मृत्यु हो गई थी। दस नंबर देखो, doctor Zakir Hussain was born in, doctor Zakir Hussain का जन्म हुआ था कहाँ पे? Hyderabad. Eleven, earlier he had served as, इससे पहले he had उन्होंने सेवा दी थी एज के रूप में, किस रूप में सेवा दिए थे? The governor of Bihar, Bihar के राज्यपाल के रूप में।
ट्वेल्व है, doctor Radhakrishnan explained exceptionally, exceptionally, doctor Radhakrishnan explained exceptionally मतलब डॉक्टर राधाकृष्णन ने वर्णन किया है, एक्सेप्शनली का मतलब होता है अपवाद स्वरूप, इंडियन फिलोसफी, भारतीय दार्शनिक। तेरह, doctor Zakir Hussain entered the office with, doctor Hussain प्रवेश किए थे ऑफिस में किसके साथ? टोटल डेडिकेशन, पूर्ण समर्पण, समर्पणता के साथ, नहीं समर्पण बोलो, समर्पणता, डेडिकेशन या पूर्ण समर्पण के साथ। फोर्टीन है, doctor Zakir Hussain was long associated with, doctor Zakir Hussain लंबे समय तक जुड़े हुए थे किससे? एजुकेशन से, शिक्षा से जुड़े हुए थे। किससे जुड़े हुए थे? शिक्षा से जुड़े हुए थे। फिफ्टीन है, the people had chosen him, लोगों ने उन्हें चुना था, the head of the family, परिवार के मुखिया के रूप में, for, for a certain time, निश्चित समय के लिए, नहीं निश्चित समय ना, जब राष्ट्रपति कोई बनता है तो कितने साल के लिए? एक बार में पाँच ही वर्ष के लिए चुने जाते हैं, फिर चुना जाएगा तो पाँच साल और होगा, फिर पाँच साल और, तो सर्टेन टाइम के लिए। सिक्सटीन है, एज द प्रेसिडेंट, राष्ट्रपति के रूप में डॉक्टर हुसैन, डॉक्टर हुसैन ने advocate for the growth of, किसके वृद्धि के लिए वकालत किए थे? द होल नेशन, किसी एक के लिए नहीं, किसी एक व्यक्ति के लिए नहीं, अपने परिवार के लिए नहीं, किसके लिए? द होल नेशन, पूरे राष्ट्र के लिए। Power should be used only for, शक्ति का यूज होना चाहिए केवल फॉर, किसके लिए? मोरल पर्पस, नैतिक उद्देश्य के लिए। किसके लिए? नैतिक उद्देश्य समझते हो ना आप लोग? नैतिक उद्देश्य का मतलब होता है सही और गलत के बीच का अंतर समझ सके उसके लिए। ऐसा नहीं है कि आप किसी को पीटे जा रहे हैं, किसी का घर हड़प रहे हैं, किसी का धन लूट रहे हैं, ये नहीं। मोरल, मोरल पर्पस के लिए, यानी नैतिक उद्देश्य के लिए नहीं। एटीन है, doctor Zakir Hussain delivered his speech in, doctor Hussain deliver दिए थे his speech, अपने भाषण इन कब दिए थे? 1967 में। उनका मृत्यु हो गया था 1969 में, मात्र दो साल ही राष्ट्रपति के पद पर रहे और उनका मृत्यु हो गया राष्ट्रपति काल में ही। 19 doctor Zakir Hussain took the oath as the, doctor Hussain शपथ लिए थे एज के रूप में, किस रूप में लिए थे? प्रेसिडेंट के रूप में, राष्ट्रपति के रूप में। बीस ट्वेंटी है, Bharat is my home is written by, Bharat is my home और लेख के लेखक है कौन है, किसके द्वारा लिखा गया है? डॉक्टर जाकिर हुसैन के द्वारा। ट्वेंटी वन है, dash was the role model of doctor Zakir Hussain. Doctor Zakir Hussain के रोल मॉडल जो थे, रोल मॉडल समझते हो ना, उनके जो आदर्श थे, जिनके बताए हुए रास्ते पर वो चलते थे और जिनके अनुयायी थे वे, तो कौन थे? Doctor Radha Krishnan. Role model उनका कौन था? Doctor Radha Krishnan. Twenty two है, doctor Zakir Hussain took the oath of loyalty to the, doctor Zakir Hussain ने लिया था शपथ ऑफ लॉयल्टी टू द, किसके वफादारी का, किसके प्रति वफादारी का? कॉन्स्टिट्यूशन, संविधान के प्रति वफादारी का। अगला है 23, dash said that Bharat is my home and its people are my family. किसने कहा था कि Bharat मेरा घर है और यहाँ के जो लोग हैं मेरे परिवार हैं? वो डॉक्टर जाकिर हुसैन ने कहा था। 24 है, doctor Zakir Hussain was a great, doctor Zakir Hussain एक बहुत महान क्या थे? नेशनलिस्ट थे, राष्ट्रवादी थे, देश के पर मर मिटने वाले थे। और 25 है, doctor Zakir Hussain delivered his speech in 1967 after taking the oath of the, doctor Zakir Hussain ने अपना भाषण उन्नीस सौ सड़सठ में दिया था after taking the oath of the, शपथ लेने के बाद। कौन चीज़ का शपथ लेने के बाद? प्रेसिडेंट, राष्ट्रपति का। 26 है, dash is the prime instrument of the nation building. कौन सा एक प्रमुख हथियार है हमारे राष्ट्र निर्माण का? तो वो कौन सा है? एजुकेशन है। कौन सा है? एजुकेशन। 27 है, dash brought a lot of erudition, dash brought a lot of erudition and wealth of knowledge to the presidency. कौन जो थे लाए थे बहुत बड़ा विद्वता और ज्ञान का खजाना टू the presidency अपने राष्ट्रपति शासन काल में, कौन लाए थे? डॉक्टर राधा कृष्णन। 28 है, doctor Radha Krishnan feels greatly obliged to the people of, doctor Zakir Hussain ने एक बहुत क्या फील किए थे, आभार महसूस किए थे टू the people of, लोगों के प्रति, किसके लोगों के प्रति? इंडिया के, Bharat के लोगों के प्रति। 29 है, doctor Zakir Hussain became the president of India in, doctor Zakir Hussain बने थे राष्ट्रपति Bharat के इन, इन कब बने थे? 1967 में। जन्म हुआ था डॉक्टर राधाकृष्णन का 1897 में, मृत्यु हो गया था 1969 को, और राष्ट्रपति का शपथ लिए थे कब? 1967 में लिए थे, नहीं। और वो किसको सबसे बड़ा अपना रोल मॉडल मानते थे? तो रोल मॉडल मानते थे is great, बोल सकते हो कि ही ओबेड the rule of, किसके नियमों को मानते थे? तो सर्वपल्ली राधा कृष्णन। सर्वपल्ली राधाकृष्णन कौन थे हमारे देश के? तो ये हमारे देश के प्रथम और उपराष्ट्रपति थे और पहला क्या बने थे? पहला उपराष्ट्रपति और दूसरा राष्ट्रपति बने थे। कौन? सर्वपल्ली राधाकृष्णन। पहला तो बने थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद राष्ट्रपति, दूसरा सर्वपल्ली राधाकृष्णन और तीसरा कौन बन गए? राधा कृष्णन। पहला उपराष्ट्रपति वही थे, वाइस प्रेसिडेंट। अगला question 30, doctor Zakir Hussain entered the office in a spirit of dash humanity. Doctor Zakir Hussain entered the office, office में प्रवेश किए थे इन ए स्पिरिट ऑफ उत्साह के, ह्यूमिलिटी, किसके? प्रेफुल ह्यूमिलिटी, नहीं।
और थर्टी वन लास्ट क्वेश्चन है, doctor Zakir Hussain has written the lesson. Doctor Zakir Hussain ने लिखा था एक पाठ जिसका नाम था Bharat is my home. तो आज की सेवा यही तक, फिर मिलेंगे अगले क्लास में। तब तक आप जहाँ भी रहे अच्छे से रहे, अपना और अपने परिवार का ख्याल रखें। और आपको किसी भी प्रकार की अगर समस्या है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें। और अगर आप नए व्यूअर्स हैं तो सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ऑल पे प्रेस करना ना भूलें, ताकि जब भी वीडियो अपलोड करूं सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिले। ठीक है, अगर आपको किसी भी प्रकार की दिक्कतें आती है तो आप कंप्लेन ज़रूर कंप्लेन बॉक्स में, यानी आप नीचे जो दिया गया है, कौन सा दिया गया है, तो आप मैसेज ज़रूर हमें करें, नहीं ठीक है, हम आपके प्रति आभार रहेंगे। तो मिलते हैं फिर एक और वीडियो के साथ, तब तक take care, be enjoy, thanks for watching. जय हिंद, जय Bharat.